आज हम बनाएँगे मटर मसाला, बिल्कुल ढाबा स्टाइल में, बहुत ही टेस्टी लगती है फ्रेंड्स और बनाने में बहुत ही आसान है, झटपट से बनकर के तैयार हो जाती है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो कढ़ाई में हम डालेंगे दो बड़े चम्मच तेल और तेल को हम अच्छे से गर्म कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने आठ से दस लहसुन की कलियाँ ली हैं, दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं, दस से बारह यहाँ पर मैंने काजू लिए हैं और दो टमाटर मैंने इस तरह लंबे टुकड़ों में काट करके लिए हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम तेल में प्याज को डाल करके दो से तीन मिनट के लिए प्याज को पहले हम फ्राई कर लेंगे। गैस की फ्लेम को हम यहाँ मीडियम पे रखेंगे और मीडियम फ्लेम पर हम प्याज को फ्राई करेंगे। तो देखिए प्याज को मैंने दो से तीन मिनट के लिए भून लिया है। अब यहाँ पर हम ये लहसुन, काजू और टमाटर भी डाल करके इसे भी हम चलाकर दो से तीन मिनट के लिए भून लेते हैं। तो इसे चलाते रहिए और चलाते हुए हम भून लेंगे। और अब यहाँ पर हम टेस्ट के हिसाब से नमक डालेंगे ताकि जो टमाटर हमारे वो जल्दी से गल जाएँ। और यहाँ पर हम ढक देंगे इसे पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर ताकि जो टमाटर प्याज हमारे वो सॉफ्ट हो जाए। देखिए पाँच मिनट हो गए, ढक्कन हटाते हैं और देखिए जो टमाटर हमारे वो सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम क्या करेंगे, गैस की फ्लेम को हम बंद कर देंगे और इसे हम ठंडा होने पर पीस लेंगे, बारीक पेस्ट बना लेंगे इसका। अब सेम पैन में हम दो बड़े चम्मच तेल डालेंगे और तेल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। तेल के गर्म होते ही इसमें हम एक तेज़पत्ता डालेंगे, दो टुकड़े दालचीनी के डालेंगे। यहाँ पर मैंने तीन छोटी इलायची ली है, उसे डाल देंगे। आधा छोटा चम्मच जीरा डालेंगे और एक चौथाई चम्मच इसमें हम हींग डालेंगे। इसे मिला लेंगे अच्छे से। अब यहाँ पर हम इसमें एक टेबल स्पून धनिया पाउडर डालेंगे। यहाँ पे हम गैस की फ्लेम को लो पे रखेंगे। एक टेबल स्पून इसमें लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे। देखिए मसालों को मैंने मिला लिया। अब जो पेस्ट बनाकर हमने रखा था उसे इसमें डाल देंगे और इसे हम चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे। इसे हमें तब तक भूनना है जब तक इसमें ऑयल सेपरेट ना हो जाए। तो पहले हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और अब यहाँ पर हम इसमें वन फोर टेबल स्पून हल्दी पाउडर डालेंगे और यहाँ पर हम स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। तो नमक डालते वक्त ध्यान रखिएगा कि हमने शुरुआत में भी टमाटर गलाने के लिए नमक डाला था। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो ये देखिए मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हम गैस की फ्लेम को लो पे कर देंगे और लो फ्लेम पर हम इसे ढक के दो से तीन मिनट के लिए पका लेंगे। दो से तीन मिनट हो गए, ढक्कन हटाते हैं और देखिए मसाले हमारे पक गए हैं, ऑयल भी सेपरेट हो गया मसालों से। अब यहाँ पर हम मटर ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक कप मटर लिया है, उसे इसमें डाल देंगे और मटर को भी हम मसालों के साथ एक मिनट के लिए भून लेंगे। तो इसे चलाते हुए हम अच्छे से भून लेते हैं। ये देखिए मटर को भी मैंने एक मिनट के लिए भून लिया मसालों के साथ। और अब हम यहाँ पर पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैं एक कटोरी पानी ऐड कर रही हूँ इसमें। इसे अच्छे से मिला लेते हैं।
और अब इसमें हम आधा छोटा चम्मच गरम मसाला डालेंगे। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं एक बार। तो देखिए, इसे मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब गैस की फ्लेम को हम यहाँ पर लो पे कर देंगे और लो फ्लेम पर हम इसे ढक करके आठ से दस मिनट के लिए पका लेंगे। आठ से दस मिनट हो गए हैं, ढक्कन हटाते हैं। और ये देखिए, हमारी मटर मसाले की सब्ज़ी बन करके तैयार हो गई है। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है सब्ज़ी से। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे मटर मसाले की सब्ज़ी बनकर तैयार हो गई है। बहुत ही टेस्टी लगती है, एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करेगा और बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर लीजिएगा। वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले।